नमस्कार साथियों, मैं अरुणवीर सिंह आप सभी का आपके अपने परिवार iti adda247 के इस यूट्यूब चैनल पर आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। साथियों, शाम के सात बज चुके हैं। जैसा कि आपको पता है कि हम लोग थ्री फेज इंडक्शन मोटर को पढ़ रहे हैं और थ्री फेज इंडक्शन मोटर में जितना भी कॉन्सेप्ट के साथ साथ में जो भी एग्जाम में जिस तरह से एग्जामिनर आपसे क्वेश्चन पूछेंगे, हर एक पहलू पे, हर एक बिंदु पे हम लोग चर्चा करते हुए चल रहे हैं। तो जिन भी भाई को, जिन भी मित्र को जो डेली की तरह लाइव आते ही आते हैं, साथ ही साथ में भाई एक के साथ एक को लेकर भी आओ भाई, क्योंकि क्लास की टाइमिंग हो चुकी है, बज गए सात, बज गए सात और सात से हमारी जो क्लासेस चलेगी एक बेहतरीन क्लासेस चलेगी और कब सवा आठ बज जाते पता ही नहीं चलता मेरे भाई। मैं देख सकता हूँ कि रोहित निषाद हिंदुस्तानी, रुतेश जी, रोहित रुचि उपाध्याय, रुतेश राधेश्याम आचार्य जी बहुत दिनों के बाद दिखाई दिए आचार्य जी, रोहित निषाद जी, शशि जी, वाई टी गेमर्स भैया आ गए, आप सभी का हार्दिक स्वागत हुआ, अभिनंदन करता हूँ। तो भैया आ जाइए एक बार, मैं मैं टेलीग्राम पे एक से पैंतालीस सेकेंड की बात मैं करता हूँ श्रीमान जी, तो बस केवल और केवल मैं टेलीग्राम पे लिंक को डाल देता हूँ, क्योंकि टेली क्या होता है कि कभी कि हमने कहा ना, कई बच्चों का आता है कि गुरुजी आ, वो नोटिफिकेशन नहीं आता, नोटिफिकेशन नहीं आता, तो लो भैया नोटिफिकेशन नहीं आता, तो इसलिए हमने कहा कि काम करते हैं कि ग्रुप में हम छोड़ देते हैं, यानी कि सीधे ये ग्रुप में चला जाए, यानी कि जो भी हमारे कई विद्यार्थी होते हैं ना, तो सीधे टेलीग्राम के माध्यम से उनको पहुंच जाएगा, कम से कम उनको एक नोटिफिकेशन चला जाएगा व्हाट्सअप के माध्यम से। तो भैया हम वही काम करते हैं, तो हमने काम को शेयर कर दिया। जैसा कि आपको पता है कि पीछे आपका Squirrel Cage Motor लगा हुआ है और आपको थंबनेल से पता भी चल चुका होगा कि हम लोग Squirrel Cage Motor पढ़ने वाले हैं आज के सेशन में। हाँ, कल की क्या हुआ था कि कल के एक सवाल का जो लास्ट सवाल हमारा था, जो हमारा अंतिम सवाल था, हमने आपसे एक सवाल पूछा था जिसमें हमने ऊपर का नीचे, यानी कि हमने बता दिया था आपको कि जब स्लिप का जब हाई स्टार्टिंग मान होता है, यानी जब वो स्लिप हाई स्टार्टिंग मान पे होता है, यानी कि जब वो स्टार्टिंग अवस्था में होता है मेरे बच्चे, तो उसको एक बार आप संशोधन कर लीजिएगा। कल के सवाल में अगर आप लोगों ने लिखा होगा, कुछ बच्चे हमारे लिख लिए होंगे, है ना, आपकी उसमें गलती नहीं है। और हाँ, कॉन्सेप्ट में सही था, जब हम लोग कॉन्सेप्ट पढ़ रहे थे वहाँ पर त्रुटि नहीं हुई है, तो कॉन्सेप्ट सही है। हमने एक लास्ट में सवाल पूछा था, क्या पूछा था अगर आपको याद होगा, हमने यही पूछा था श्रीमान जी आपसे, मेरे मित्र मेरे भाई, <clears throat> कि जब हाई स्टार्टिंग यानी H I G H high starting, यानी हाई स्टार्टिंग, यानी मैं बात करूं आपसे कि ये कब पे होगा, तो ये होगा हमारा जब हाई स्टार्टिंग हो, यानी जब हाई स्टार्टिंग यानी कि हम जब वो आ, आ, कहने का मतलब ये था कि हमारा जब स्टार्टिंग का मान, यानी जब स्टार्टिंग के समय हो, यानी मैं अगर आपसे बात कहूँ तो जब वो हाई फ्लो रीजन पे था। क्या था भैया? हाई फ्लो रीजन पे था, यानी कि स्टार्टिंग अवस्था में। किसमें था? स्टार्टिंग अवस्था में था। यानी मैं बात करूं आपसे तो कल जो हमारा सवाल था कि भाई जब स्लिप का मान स्टार्टिंग अवस्था में हो, स्टार्टिंग, तो उस समय क्या होता है भैया कि स्लिप जो होती है, उस समय जो स्लिप होती है क्या होती है, वह टार्क के व्युत्क्रमानुपाती होती है। यही बात थी ना, और हमने शायद कल बता दिया था कि आ, उल्टा हो गया था, तो आप उसको संशोधन कर लीजिएगा। सवाल वाले में जब हमने पूछा था आपसे, लास्ट सवाल हमारा था, आई थिंक मेरे पास उसका पीडीएफ होगा, मैं देख लेता हूँ एक बार। मैंने सवाल, ताकि उस सवाल को ही रख दिया जाए ताकि आपको दिक्कत ना पैदा हो मेरे बच्चे, ठीक है। तो आइए श्रीमान जी, मैं देखता हूँ एक बार, मेरे मित्र, मेरे भाई, मेरे दोस्त कहाँ गया भैया? तो ये रहा पीडीएफ, और कल की पीडीएफ में आई थिंक निचोड़ बैच करके था ना। हाँ चलो भैया खुल जाओ सिम सिम। उन्नीस सितंबर three phase induction motor. हम सवाल ही लिख देते हैं आपको ताकि आपको दिक्कत ही ना हो, ठीक है, तब आप समझ जाओगे और बढ़िया तरीके से। खुल जाओ भैया, सवाल कहाँ गया था हमने? <clears throat> ये सवाल था, यस, हाई स्लिप रीजन है ना, हाई स्लिप रीजन था। चलो भैया आओ, हमने इसको ही फिर से कर देते हैं, यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं है, कोई नहीं। हाई स्लिप रीजन मतलब स्टार्टिंग, यही था शायद ना, हाई स्लिप रीजन क्या था भैया? हाई स्लिप रीजन कब होगा? यानी मैं लिखूंगा हाई स्लिप रीजन, यही था शायद आई थिंक कल वाले सवाल में, यस यही गुरुजी था, आप सही पकड़े हो एकदम, ठीक है। हाई स्लिप रीजन यानी कि स्टार्टिंग, यानी प्रारंभ में। तो हमने प्रारंभ में बताया था आपसे कि जो स्लिप होती है वो क्या होती है, टार्क के व्युत्क्रमानुपाती है। जो कल के सवाल में जो लिख दिया था हमने, हमने कल के सवाल में लिख दिया था ये, तो भैया आप उसको रब कर लेना। देखिए हमने कल लिखा था यस स्लिप का मान बढ़ेगा और टार्क का मान क्या होगा, टार्क का मान भी क्या होगा, बढ़ेगा। हमने ये किया था, ये हमने कल किया था, आप उसको क्या करिएगा, पेन से काट लीजिएगा कि ये गलत हो गया है कल के सवाल में। अब आ जाइए, ठीक है, आप अब गलत काट लिए होंगे आप, ठीक है। इसका मतलब क्या हो जाएगा, जब हाई स्लिप रिम में, इसका मतलब हो जाएगा जब हम स्लिप का मान बढ़ाएंगे, यानी सवाल पूछता है अगर स्लिप का मान बढ़ाएंगे तो हमारा जो टार्क होगा बच्चा वो क्या होगा, उसके व्युत्क्रमानुपाती है, यानी जब स्लिप का मान बढ़ेगा तो हमारा टार्क जो होगा क्या होगा, कम होगा। ये सही कर लीजिए आप, ठीक है। कल के सवाल में उल्टा हो गया था। दूसरा सवाल क्या था भाई, सेम यही कहानी थी। कल था भैया लो स्लिप रीजन, यानी कि जब वह पूरी तरह से हमारी चल रही है, यानी कि कब, जब एन आर एन आर और एन एस, यानी कि एन एस और एन आर दोनों जब मान बराबर है तब, तब के लिए क्या था, तब हमने बताया था कि जो स्लिप होती है वो क्या होती है बच्चा, टार्क के समानुपाती होती है। स्लिप जो होती है टार्क के समानुपाती होती है। यानी मैं बात करूं आपसे तो जब स्लिप का मान बढ़ाएंगे तो श्रीमान जी टार्क का भी मान बढ़ेगा, ठीक है। इसको आप संशोधन कर लीजिएगा। हमने कल ये वाला यहाँ बता दिया था और ये वाला हमने यहाँ बता दिया था, तो इतना आप संशोधन कर लीजिए। हम अब आगे बढ़ते हैं।
और शशि जी भाई कब तक हो रही है क्या चाहिए भैया? रोहित निषाद जी राधे राधे भैया, रोशन यादव, नयन पंडित जी, सबको भैया राम राम, राधे राधे, सब मुस्कुराते रही। तो ये कल वाला संशोधन कर लीजिए, तो हम आगे बढ़े। अब अब आज की चर्चा करते हैं, बाकी सब सही था, ठीक है, <clears throat> बाकी सब सही था। राम राम भैया, चलिए आइए। तो आज हम लोग पढ़ने वाले हैं, जैसा कि आपने पहले ही स्क्रीन पर देख लिया था क्या, आज हम लोग पढ़ने वाले हैं squirrel cage motor. Squirrel cage तो बता दूं सबसे पहले आपको, ये जो थ्री फेज इंडक्शन मोटर होता है, थ्री फेज इंडक्शन जो मोटर होता है मेरे बच्चे, थ्री फेज जो इंडक्शन मोटर होता है, थ्री फेज इंडक्शन मोटर जो होता है मेरे लाला, ये दो प्रकार का होता है। और दोनों प्रकार को हम बांटते किसके आधार पर हैं, तो थ्री फेज इंडक्शन मोटर को हम जब बांटते हैं तो उसके रोटर की आकृति के आधार पर बांटते हैं कि भैया ये आपका स्क्वायरल केज है और ये हमारा क्या है, वाउंड। वाउंड मतलब बंधा हुआ। तो मैं बता दूं आपको कि भैया थ्री फेज इंडक्शन मोटर के आधार पर जो हमारा आ, आ, ये इंडक्शन जो मोटर होता है, तो अगर कभी कभी आपके सामने ये भी ऑप्शन आ जाता है कि भैया थ्री फेज इंडक्शन मोटर के आधार पर कितने प्रकार के, तो आप चाहे तो ये भी कर सकते हैं, लेकिन हम इसको बांटते हैं जानते हैं किसके आधार पर, रोटर के आधार पर। तो हम लिख लेते हैं भैया कि ये वाला जो होता है क्या बोलते हैं इसको, स्क्वायरल। एक को क्या बोलते हैं, स्क्वायरल। क्या बोलते हैं भैया एक को, एक को बोलते हैं Squirrel Cage Motor, ठीक है। एक को Squirrel Cage Motor दे देते हैं और एक को बोलते हैं स्लिप रिंग। क्या बोलते हैं भैया एक को, स्लिप रिंग मोटर। लेकिन ये जो वर्गीकरण होता है मेरे बच्चे, आपको याद रखने के लिए बता दूं कि ये थ्री फेज इंडक्शन मोटर जो हमारा बटता है वह किस आधार पर बढ़ता है, तो रोटर के आधार पर। अगर आपसे कभी कोई पूछे कि ये किसके आधार पर आप इसका वर्गीकरण कर रहे हैं भैया, तो आप लिख सकते हैं कि थ्री फेज इंडक्शन मोटर जो होता है, जो वर्गीकरण हम, हम कर रहे हैं वह रोटर के आधार पर करते हैं। लग रहा है अब आप हम लोगों से बहुत प्यार करते हैं सर आप। क्यों भैया, हमने क्या प्यार कर दिया, हमने क्या प्यार कर दिया भाई शशि जी? <clears throat> बताओ भाई, हमने क्या कर दिया? तो भैया ये क्या होता है, आ, रोटर के आधार पर। तो मैं बात करूंगा तो आप ये समझ जाइएगा कि जो थ्री फेज इंडक्शन मोटर है, मैं कहाँ पे लिखाऊँ आपको, ये जो वर्गीकरण हम करते हैं तो भैया यही लिख देता हूँ, आप समझ जाइएगा कि ये किसके आधार पर है, रोटर के आधार पर होता है। किसके आधार पर होता है, रोटर के आधार पर होता है, ठीक है। क्या होता है, रोटर के आधार पर होता है। ऑफलाइन किए सर, अच्छा अच्छा कोई बात नहीं है नयन पंडित जी, आप आ गए ना वही बहुत है। तो मैं बता रहा था आपको श्रीमान जी कि रोटर के आधार पर जो थ्री फेज इंडक्शन मोटर होता है, Squirrel Cage Motor, और दूसरा होता है स्लिप रिंग। तो आज हम लोग चर्चा करने वाले हैं किसकी बात, आज हम लोग चर्चा करने वाले श्रीमान जी Squirrel Cage Motor का। तो एक सिंबल बना देता हूं आपको, एक सिंबल भी बना देता हूं Squirrel Cage Motor का छोटा सा। कभी अगर आपके सामने आ जाए मेरे भाई साहब तो आप कैसे बताओगे कि ये स्क्वायरल केज का है, ठीक है। ये गोला जाएगा और एक गोला यहीं से थोड़ा सा पास में होते हुए यहाँ तक आएगा और आपका तीन यहाँ पर निकल जाएगा, ठीक है।
तो ये आपका तीन निकल जाएगा, एक दो और एक तीन, ठीक है, Squirrel Cage Motor. अच्छा ये कहानी हो गई। स्लिप रिंग कैसे बनाएंगे गुरुजी? तो स्लिप रिंग का अगर मैं बनाना होगा तो इसमें चूंकि रजिस्टर के माध्यम से हम इसको करते हैं, है ना, तो इसका भी बना देता हूँ आपको, है ना। अगर आपसे कभी अगर आ जाए स्लिप रिंग का तो भी आप थोड़ा सा जानते रहिएगा कि ये स्लिप रिंग का है, ठीक है। चलो चलो भैया <clears throat> ये यहाँ पर लग जाएगा और एक ये यहाँ पर हो जाएगा, <clears throat> दोनों को बना लीजिएगा। कभी अगर आपको दिख जाए ऐसा तो आप समझ तो जाएंगे ना कि हाँ श्रीमान जी ये गुरुजी ने बताया था कि हमारा स्लिप रिंग का है, ठीक है। आपकी बातों से लगता है सर जी, अच्छा अच्छा हमारी बातों से लगता है, अच्छा शशि जी कोई बात नहीं है, कोई ना। आ, आ, शनिवार मंडे सोमवार से आपकी जो क्लासेस सात बजे की जो ये कॉन्सेप्ट सीरीज चल रही है लगभग पाँच महीने से, तो भैया मैं बता दूं आपको कि पाँच तारीख से यानी कि मतलब सोमवार से आपको जो शाम की क्लासेस डेली आपको कंप्यूटर की क्लासेस यहाँ पर आपको मिलेगी देखने को, क्योंकि बच्चे हमारे वहाँ पे हो चुके हैं लगभग ऐप पे क्लासेस, तो वहाँ पे क्लासेस ये इस क्लासेस को हम वहाँ पर कन्वर्ट कर देंगे कि सीधे थ्योरी कॉन्सेप्ट आप वहाँ से पढ़ो, ठीक है। टीचर स्टूडेंट्स से प्यार ही करते हैं क्योंकि स्टूडेंट उनके बच्चों के समान ही होते हैं। अच्छा भैया बहुत बहुत धन्यवाद, लेकिन आजकल के बच्चे बहुत चालाक हैं। <laughs> राधे श्याम जी बता रहा हूँ आजकल के बच्चे बहुत क्लेवर हैं और बहुत ही चालाक हैं। <laughs> ठीक है, इस बात को भी आप ध्यान रखना मेरे बच्चे, ठीक है। ऐसी बात नहीं है, होते हैं, लेकिन आजकल के बच्चे गुरु से भी ज़्यादा चालाक हैं, वो बहुत ज़्यादा सोचते हैं। <laughs> चलो आ जाओ, कोई ना। तो ये कहानी हो गई। अब आ जाइए हम बात करेंगे स्क्वायरल के। तो अब हेडिंग डालेगा जिसे बोलते हैं हिंदी में गिलहरी पिंजरा मोटर। क्या बोलते हैं? गिलहरी पिंजरा, ठीक है, गिलहरी, गिलहरी पिंजरा, गिलहरी पिंजरा। तो भैया किसकी बात हो रही है मेरे बच्चे? इसी गिलहरी की बात हो रही है। किसकी बात हो रही है? इसी गिलहरी की पिंजरा की बात हो रही है, ठीक है। तो गिलहरी पिंजरा या फिर हम इसको क्या बोलते हैं, आपको इंग्लिश में पता होगा मेरे बच्चे, स्क्वायरल। क्या बोलते हैं भैया इसको? स्क्वायरल बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको? S Q U I double R, squirrel, squirrel cage, squirrel cage motor, ठीक है। तो सबसे पहले हम इसी को पढ़ेंगे, गिलहरी पिंजरा को या फिर Squirrel Cage Motor के बारे में पढ़ेंगे कि यहाँ से एग्जामिनर साहब क्या क्या चर्चा करेंगे आपसे। नहीं सर जी ऐसा मत कहो रुतेश यादव जी, कोई ना, आप परेशान ना हो रुतेश जी, आप परेशान ना होइए, हम आपके लिए हैं, आप परेशान ना होइएगा, ठीक है रुतेश जी, जितना हमसे होगा हम आपके लिए खड़े रहेंगे, ठीक है। चलो भैया, तो गिलहरी पिंजरा रूपी यानी कि सिंगल केज मोटर जो होगा हमारा, इसके बारे में आप का फिगर दिखाना पड़ेगा मुझे एक बार, तो फिगर के यहाँ से डाउनलोड करता हूँ, फिगर दिखाता हूँ आपको श्रीमान जी।
ये रहा आपका, ये रहा, ये रहा। आजा भाई सिम सिम, देखो भैया ध्यान से देखो इस शख्स को ना, पहले इसको इस तरह सेट कर लेते हैं क्योंकि और भी दिखाना होगा ना, क्योंकि कई क्वेश्चन हमको आपको यहाँ बताना पड़ेगा, ठीक है। या तो आपको ऐसे दिख जाता होगा आपके, आपने देखा होगा, या फिर इसके अलावा ऐसे दिखता होगा, इस आकृति में दिखता होगा, है ना, या तो इस आकृति में, या तो आपको इस आकृति में, या फिर आपको इस आकृति में भी देखने को मिल जाता होगा मेरे बच्चे। इस आकृति में गुरुजी आप कहना चाहते हैं तो भैया मैं दिखाना चाहता हूँ आपको इस आकृति में। कोई भी दिखे उससे क्या फ़र्क पड़ने वाला मेरे बच्चे, है ना, कुछ भी दिखे उससे क्या फ़र्क पड़ने वाला अपने को। अपने को तो स्क्वायरल केज रोटर के बारे में जानना है, यही बहुत बड़ी बात है, ठीक है। तो भैया देखो रोटर के आधार पे हमारा क्या हो गया, गिलहरी पिंजरा मोटर। और आप देख सकते हैं अगर आप ओरिजिनल की बात करेंगे तो ऐसे दिखेगा। अगर आप खोलेंगे मोटर को या फिर मोटर के अंदर का जो पार्ट आप निकाल के देखोगे तो भैया सारी चीज़ें लगी हुई हैं। देखो ये स्क्वायरल केज है, यही हमारा है, ये वेयरिंग हुई है, यानी ये आप कह सकते हो कि इस तरह से इंडरप्लेट क्या क्या चीज़ देखो यहाँ पर सब लिखा भी है। और जो हम लोग बनाते हैं, जो हम लोग फिगर बनाते हैं वो ऐसे बनाते हैं, गोल आकृति के बना लेते हैं। फिर हम कहते हैं भैया ये रोटर बार्स है, ये आपका इसकी रोटर स्लॉट है, लिमिटेड रोटर कोर है, ये रोटर का बीच वाला सॉफ्ट है, ये एंड रिंग से हम इसको शॉर्ट करते हैं। या फिर अगर ये समझ में ना आए तो थोड़ा सा और हमने अच्छा रख दिया है, थोड़ा सा और अच्छा, इसलिए हमने तीन फिगर उठा लिया, एक ओरिजिनल, एक थोड़ा सा ऐसे बनता है, या फिर आपको थोड़ा सा हमने ऐसे बना दिया कि भाई रोटर बार हो गया। और आपको पता है कि इसमें थोड़ा सा और विस्तार से दिया कि भैया इसमें जो हम वाइंडिंग करते हैं वो किसकी करते हैं, कॉपर या एल्यूमिनियम की शॉर्ट सर्किट करके बनाते हैं। भाई देख लीजिए सब कुछ, और सब देखिए सब एकदम इसके तरीके से, यानी कि सब ऐसे है, ऐसे रहता है, मतलब सीधे नहीं रहता। उसका कारण है कगिंग के कारण, यानी कि वो अगर आप खुद सोचो कि कोई चीज़ अगर सेम अगर हो, जैसे मान लीजिए मेरे हाथ ही है, अगर सेम है तो नहीं जाएगा, लेकिन हमको क्या करना पड़ेगा, थोड़ा सा उसको अगर हम हल्का सा तिरछा या कुछ भी करेंगे, आप सीधा मतलब समझो घी निकालने की अगर बात मैं करूँ तो अगर आपको घी निकालना है अगर उंगली डालकर पात्र में से किसी में से, तो सीधे तो निकलेगा नहीं जब तक आप उसको टेढ़ा नहीं करोगे। तो सीधे उसको कई चीज़ें हैं, हम वहाँ से क्या क्या क्वेश्चन बनता है हम उसको बताएंगे कि भाई ये तिरछा क्यों है और उसके बल में क्या एक बल लगता है, क्या रीजन है, ऐसा क्यों बनाते हैं। बस इतना समझो कि भैया इसलिए बनाया जाता है ताकि वो आपस में फंसे ना और बड़ी स्मूथ तरीके से हमारा चलता रहे और हमारी एफिशिएंसी दक्षता बरकरार बनी रहे। तो ये गिलहरी पिंजरा स्क्वायरल केज मोटर के आप सिंबल देख सकते हैं बड़े आसानी से, चाहे तो मैं बना सकता हूँ या तो फिर आपका बना बनाया हुआ, तो इसको आगे हमको बताने की ज़रूरत नहीं है। राधेश्याम मीटर रीडिंग का करवा दो सर। मीटर रीडिंग मतलब नहीं समझे।
मीटर रेटिंग मतलब मैं समझे भाई। आओ तो गिलहरी पिंजरा रूपी की बात हम करते हुए चलेंगे आगे की तरफ रुख करते हुए, और क्या क्या चीज़ें यहाँ से बनेगा। सबसे पहले हम एक एक पॉइंट को करते हुए आते हैं, ठीक है भैया। क्या क्या लिखेंगे अब यहाँ से, पहला पॉइंट आप लिखिए। अब हम वही पॉइंट को हाईलाइट करेंगे मेरे बच्चे जो आपके पेपर में आएगा, जो आपके पेपर में आएगा हम उसी बिंदु को हाईलाइट करेंगे। तो अगर एक बार बता दूं आपको, अगर अभी आपने बैच को इनरोल नहीं किया है तो अभी आप जाइए, कहाँ पे जाएंगे आप, अगर जाएंगे गूगल पे, ठीक है, कहाँ पे जाएंगे श्रीमान जी, गूगल के पास जाएंगे। गूगल के पास पहुँचेंगे तो जैसे आप सर्च करेंगे वहाँ पर आपको दिखेगा क्या भैया, आपको दिखेगा Adda247 सर्च करेंगे तुरंत आपका सबसे पहले आपकी साइट आएगी। या फिर अगर आपने अभी तक ऐप डाउनलोड किया है तो आप जाइए मोबाइल के प्ले स्टोर से, वहाँ पर ऐप को डाउनलोड करिए। आप ऐसे क्लिक करेंगे, सेम कहानी वहाँ भी ऐसे खुलेगा। ऑल कोर्सेज पे जाइएगा, ऑल कोर्स जाने के बाद आपको government exam, state exam, JEE exam, JEE exam का जैसे आप क्लिक करेंगे मेरे बच्चे तो आपको इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग दिखेगा। इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग को क्लिक करेंगे तो आईटीआई का एक ही है, आईटीआई पहुँचेगा तुरंत आपको एक ही बैच है, निचोड़ बैच के नाम से। अब वैलिडिटी दिखा दे रहा पाँच हज़ार नौ सौ निन्यानवे, तो पाँच हज़ार नौ सौ निन्यानवे का नहीं भैया। इसको बचने के लिए आप क्या करेंगे, इसके उपाय है बाय नाउ करेंगे और एक कूपन है जो Y835 आप लगाते हैं, Y835 जैसे ही आप मेरे बच्चे लगाओगे तो अप्लाई करोगे तो ये बैच घट कर आ जाएगा तेरह सौ उन्यासी रुपये का। यानी महज तेरह सौ उन्यासी रुपये में आपको टेक्निकल और नॉन टेक का इतना बढ़िया बेहतरीन कंटेंट ना मिलने वाला है। अगर आपको विश्वास नहीं है तो आप लोगों ने, कई लोगों ने कोर्स लिया भी होगा, पढ़ भी रहे होंगे, देख भी रहे होंगे, बाद में वो बाद में क्लासेस को भगा कर देखते भी होंगे, उनको भी लगता होगा कि ये मास्टर जो है वाकई में अच्छे अच्छे पॉइंट देता है जो आपके एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है। तो भैया देर किस बात की, पाँच महीने से लगातार पढ़ा रहा हूँ, आप भी समझ सकते हैं। डेली आपकी एमसीक्यू थ्योरी की क्लासेज आपकी चल रही है। थ्री फेज अगर मैं बात करूँ शुरुआत से, अगर आप देखो तो सेफ्टी से पढ़ाते हुए डीसी मशीन पढ़ाया, ट्रांसफार्मर पढ़ाया, फिर विद्युत इलेक्ट्रिकल वायरिंग, अर्थिंग, बहुत सारे चैप्टर लगे हुए हैं। आप जाओ ना प्ले लिस्ट में, वहाँ के वीडियो देखो, उसके बाद अगर आपको लगे क्वालिटी ऑफ कंटेंट आपको लगे तो भैया आप आओ, जुड़ो हमारे साथ ऐप पे, जो हमारे बच्चे वहाँ पर हैं, ठीक है। चलो, शॉर्ट सर्किट होने की संभावना न रहे, हाँ हाँ वो भी हो सकता है। चलो तो आइए अब आप पॉइंट, गुड नाइट सर। अच्छा गुड नाइट कर दिया आपने अनंतपाल सिंह जी, जा रहे हैं क्या भैया? चलो आओ भैया, लिख रहा श्रीमान जी। आ, इस रोटर में क्या क्या कहानी बनेगी, पेपर क्या क्या बनेगा, उस पॉइंट को लिखिएगा पहले। इस रोटर में, अब हम वही देंगे जो पेपर में आएगा सीधे आपको। इस रोटर में, यानी जो हमारा रोटर होता है, में समानांतर क्रम में, समानांतर क्रम में क्या होते हैं भैया, स्लॉट। सबसे पहले अभी आपको मैंने दिखाया भी स्लॉट कटे हुए थे तिरछे समानांतर क्रम में। तो इस रोटर में समानांतर क्रम में क्या होता है, स्लॉट तिरछे। तो आपसे पूछता है कि इसमें स्लॉट तिरछे कटे होते हैं, तो इसी में कटा होता है। और बता दूं आपको एक चीज़ और कि इसमें हमारा आ, वो नहीं पाया जाता तिरछे स्क्यू, यानी कि इस रोटर में समानांतर क्रम में स्लॉट तिरछे यानी कि स्क्यू कटे हुए होते हैं, कटे हुए होते हैं। इसमें स्लिप रिंग नहीं पाया जाता है, कटे हुए होते हैं, ठीक है, कटे हुए होते हैं, ठीक, पहला पॉइंट। अच्छा, यानी कि हम कह सकते हैं कि इस रोटर में समानांतर क्रम में स्लॉट तिरछे कटे हुए होते हैं। साफ साफ शब्दों में मैं कह दूँ आपसे भैया कि इसमें वाइंडिंग होती नहीं, क्योंकि एल्यूमिनियम और कॉपर के हम क्या करते हैं, शॉर्ट सर्किट छड़ों का हम यूज करते हैं, शॉर्ट सर्किट का छड़ों का। तो अगर मैं साफ साफ शब्दों में कहूँ तो वाइंडिंग होती ही नहीं। अगर मैं बात करूँ आपसे श्रीमान जी, तो अगर आपसे पूछा जाए कि किसमें वाइंडिंग नहीं होती है, तो वाइंडिंग होती ही नहीं है, होती ही नहीं है, ठीक है, होती ही नहीं है। इसमें हमारी वाइंडिंग होती नहीं है। किसमें, स्क्वायर केज में क्या होता है, एल्यूमिनियम या कॉपर की आपके पतले पतले छड़ों को हम शॉर्ट सर्किट करके हम एक बनाते हैं और इंड रिंग से जो होता है शॉर्ट सर्किट कर देते हैं। इसलिए इसको हम बोलते हैं कि शॉर्ट वाइंडिंग भी इसको आप बोल सकते हो कि स्क्वायरल केज की जो वाइंडिंग यानी कि है वो कौन सी है, शॉर्ट है, यानी जो रोटर है किसका है, शॉर्ट है, किसका है, स्क्वायरल केज का। चलो कोई बात नहीं अनंतपाल जी, आ जाओ। अगला पॉइंट लिखिएगा, चलो आगे लिखिएगा, आगे लिखिएगा, इसमें थ्री फेज की वाइंडिंग नहीं करते। इसमें ये सारे पॉइंटेड हैं, अगर आपसे कभी पूछ ले कैसे है तो सारी चीज़ें आपको कथन निष्कर्ष में मिलेगा। इसमें थ्री फेज की वाइंडिंग नहीं होती, इसमें थ्री फेज की वाइंडिंग नहीं होती है, इसमें थ्री फेज की वाइंडिंग नहीं होती है। चलो भैया आगे आओ, अगला क्या बनेगा और क्वेश्चन बता दीजिए गुरुजी। आगे क्या, और इसमें क्या होगा, फुल लोड धारा का, फुल लोड धारा का, फुल लोड धारा का कितना गुना, पाँच से छः गुना, पाँच से छः, आप कहीं कहीं पाँच से सात गुना भी मिल जाता है, घबराना ना, पाँच तो है ही, अब सात गुना भी मिल जा सकता है, पाँच से सात गुना चाहे छः गुना, कोई दिक्कत नहीं। तो फुल लोड धारा का, फुल लोड धारा का पाँच से छः गुना अधिक होता है, पाँच से छः गुना, पाँच से छः गुना अधिक होता है, पाँच से छः गुना क्या होता है, अधिक होता है। चलो गुरुजी आपने इतना बता दिया, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। आगे लिखिएगा श्रीमान जी, और क्या बन सकता है। चलो आगे बताइए, लिखिएगा।
Rotor slot, rotor slots, rotor slots किसके होते हैं? में स्लॉट मतलब गड्ढा, में एल्यूमिनियम, एल्यूमिनियम या एल्यूमिनियम या कॉपर की, या कॉपर की रोटर स्लॉट में एल्यूमिनियम या कॉपर की छड़ें होती हैं। कॉपर की क्या होती है भैया? छड़ें होती हैं, छड़ें होती हैं। और इसी छड़ को हम एंड रिंग से क्या कर देते हैं? शॉर्ट कर देते हैं। ठीक है, अगला पॉइंट लिखिएगा। रोटर के, रोटर के दोनों, रोटर के दोनों एंड्स को, दोनों एंड्स को, रोटर के दोनों एंड्स को एंड रिंग से, एंड रिंग से, रोटर के दोनों एंड रिंग से क्या करते हैं? शॉर्ट सर्किट करते हैं, शॉर्ट सर्किट करते हैं। इसलिए बोलते भैया इसको शॉर्ट सर्किट रोटर भी बोलते हैं। राइट सर, बुक में पाँच सात है क्या? क्या बुक में पाँच सात है? ये सब पेपर का क्वेश्चन मैं दे रहा हूँ, सीधे क्वेश्चन आएगा। ठीक है, गुड इवनिंग भैया मिथिलेश जी, आ जाइए। तो रोटर के दोनों एंड्स को क्या करते हैं? एंड से क्या करते हैं बेटा? शॉर्ट सर्किट करते हैं। ठीक है, चलिए आगे लिखे। चलो भाई दिव्या भी आ गई, चलो दिव्या या दिव्य जो भी हैं आ गए। चलो भैया आगे लिखिएगा, अगला पॉइंट लिखिएगा श्रीमान जी। तो आप इसका मतलब समझे कि मतलब शॉर्ट सर्किट यानी जो कंडक्टर होता है, जो चालक होता है, हम उसको एंड रिंग से क्या करते हैं? शॉर्ट कर देते हैं। ठीक है, इसलिए हमारा इसमें वाइंडिंग नहीं होता। चलो भैया विवेक वर्मा जी भी आ गए, क्या बात है, बच्चे आ रहे हैं धीरे धीरे, है ना, अब मज़ा आएगा। चलो भैया आगे लिखिएगा, अगला पॉइंट लिखिएगा, ये इंपॉर्टेंट है। लो स्टार्टिंग टार्क होता है, लो स्टार्टिंग टार्क होता है। जब डबल स्टार लगा दो तो समझो भैया कि ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो Squirrel Cage Motor हमारा जो होता है वह क्या होता है? लो स्टार्टिंग टार्क होता है। चलो गुरुजी और बताओ कुछ। दूसरी चीज़ लिखिएगा, एक और डबल स्टार, इसमें कम वॉइस होती है यानी लो नॉइज, यानी कि इसमें आवाज़ भी क्या होती है भैया? कम होती है, लो नॉइज।
ठीक है, अगला लिखिएगा श्रीमान जी, और क्या क्या चीज़ लिखवा रहे हैं गुरुजी आप। एक पॉइंट और लिखिएगा इसके अलावा, लो लॉसेस, क्या होगा भैया, लो लॉसेस, इसमें हानियाँ भी कम होती है। इसके अलावा बता दूं, जब लो लॉसेस होगा तो भैया आपका ये स्मूथ स्पीड से भी चलेगा। क्या चलेगा भैया, जब लो लॉसेस है इसका मतलब हो गया कि यह स्मूथ स्पीड से यानी बढ़िया स्पीड से चलेगा। ठीक है, लो नॉइज होगा, लो स्टार्टिंग टार्क। तो पूछता है क्वेश्चन कि थ्री फेज इंडक्शन मोटर का जो Squirrel Cage Motor होता है उसका स्टार्टिंग टार्क का मान कितना होता है, लो, अधिक, या फिर आप कह सकते हो मेरे बच्चे कि आ, हाँ मिथिलेश लिख भी रहे हैं low speed, low torque, low noise, बिल्कुल सही बात, बिल्कुल सही बात, एकदम हंड्रेड परसेंट आपकी बात मिथिलेश सही है। और क्या क्या बना दूँ भैया इसमें से क्वेश्चन, और क्या निकाल कर दे दूँ आपको। ये सब खजाना है मेरे बच्चे, ये सब पेपर के खजाने हैं, वन लाइनर टाइप, मतलब कि सीधे आपके पेपर में छपने वाले क्वेश्चन हैं, सीधे के सीधे की मैं बात करूं, थ्योरी भी आपको समझ में आएगा, दूसरी चीज़ आपको कॉन्सेप्ट भी समझ में आएगा, दोनों चीज़ समझ में आएगा। और क्या दूँ बच्चा आपको, और क्या दूँ, आगे लिखिएगा, रोटर की जो लॉकिंग क्षमता कम होती है, इसको लिखिएगा, रोटर की, रोटर की, ये उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, रोटर की लॉकिंग क्षमता, रोटर की लॉकिंग क्षमता क्या होती है बच्चा, कम होती है, कम होती है। चलो गुरुजी आपने बता दिया, बहुत बहुत धन्यवाद। और कुछ बताओगे बता दो भैया, सब बता दो, जितना आपके पास खजाना हो सब लुटा दो गुरुजी, बिल्कुल। चलिए लुटाएंगे, जरूर लुटाएंगे, ठीक है, ठीक है। अब रोटर की लॉकिंग क्षमता कम होती है, अब कम होने की वजह से क्या होती है कि यह ऑलमोस्ट कांस्टेंट स्पीड पे चलेगा। जब ये कम होगा तो ऑलमोस्ट जो होगा, ऑलमोस्ट जो होगा कि ये कांस्टेंट स्पीड पे चलेगा, यानी कि जो मैंने लिखा है smooth speed, constant, constant speed, यानी कि स्थिर, मतलब कह सकते हो एक बढ़िया तरीके से आपका चलने का, मतलब लॉकिंग नहीं होगा, क्षमता कम होगी तो भैया आराम से चलेगा, जब लॉकिंग करेगा तो भाई दिक्कत करेगा। दूसरी चीज लिखिएगा, कगिंग को कम करना। तो भैया लॉकिंग क्यों होती है पता है, ये लॉकिंग क्षमता के मतलब इसक्यों तिरछा क्यों करते हैं, तो हम कह सकते हैं कि भैया आपको कगिंग को कम करना है ना। तो अगर मैं बात करूं कि इसको हम तिरछा क्यों काटते हैं, अगर मैं बात करूं कि भैया ये तिरछा है, तो तिरछा होने का रीजन मेरे बच्चे ये हो गया, कहाँ गया भाई, कहीं लिखा हूँ क्या, हाँ लिखो भैया, यहीं पे बता देता हूँ। अभी तिरछा है, तिरछा होने का रीजन सबसे अच्छा ये है कि भैया क्या करेगा आपका श्रीमान जी कि कगिंग को कम करने के लिए, है ना, किसके कम करने के लिए, कगिंग को कम करने के लिए। तो इस रोटर में समानांतर क्रम में जो स्लॉट तिरछे कटे होते हैं, तिरछे कटे होने का मतलब है मेरे बच्चे, तिरछा का मतलब हो गया मेरे बच्चे कि क्या करता है, कगिंग को कम करने के लिए। तो मैं यहाँ पर एक पेन से यहीं पर हाईलाइट कर देता हूँ, यहीं पे आपका क्वेश्चन तैयार हो जाएगा। तिरछा का मतलब हो गया कि कगिंग को क्या करना है, कगिंग को कम करने के लिए, कम करने के लिए। तो आपसे पूछ सकता है कि Squirrel Cage Motor में तिरछा स्लॉट क्यों होता है, तो कगिंग को क्या करना है, कम करने के लिए, ठीक है। हाई स्टार्टिंग करंट, मेरे बच्चे, मेरे दिव्यांशु, आप तो सुबह भी आते हो। देखो बच्चा, जब हमारा कहाँ गया, मैंने कहाँ बताया था आपको, आप देख लो फुल लोड धारा का पाँच से छः गुना अधिक होता है, तो हमने यहाँ बता ही दिया है कि हाई स्टार्टिंग करंट है। देखो भैया, फुल लोड धारा का पाँच से छः गुना अधिक लेता है, और हमने यही बताया था, कहाँ गया, अभी मैंने बताया था कि भैया इसका लो स्टार्टिंग टार्क, तो जब लो स्टार्टिंग टार्क है पक्का धारा अधिक लेगा, उसको व्युत्क्रमानुपाती धारा होता है। आप ऐसे भी समझ सकते हैं, अगर मैं ना बताऊं तब भी तो हमारा बात सही हो जाता है कि लो स्टार्टिंग टार्क इसका मतलब धारा अधिक है, धारा अधिक है भाई, पक्का है, पाँच से छः गुना ले लिया था हमने, पहले आपको बता दिया था श्रीमान जी। और भी कुछ अगर आपके पास डाटा तो और दो <laughs> आपको आपके पास कुछ और डाटा अगर हो तो और दीजिए। चलो भैया, दूसरी चीज लिखेगा, इस रोटर को, इस रोटर को लोड के साथ स्टार्ट नहीं करते हैं। लिखिएगा, इस रोटर को, इस रोटर को, इस रोटर को लोड के साथ स्टार्ट, लोड के साथ स्टार्ट नहीं करते। मत करो गुरुजी, मत करो, हम कहाँ कह रहे हैं भैया स्टार्ट करो लोड के साथ। क्यों? क्योंकि आपको पता है मेरे बच्चे कि इसका धारा अधिक ले रहा है। दूसरी चीज़ हमारी स्टार्टिंग टार्क हमारा भाई मान कम है, तो भाई लोड के साथ कैसे स्टार्ट होगा, स्वाभाविक है नहीं होगा। चलो भैया, हाँ तुलना करवाता है कभी कभी किसकी एफिशिएंसी ज़्यादा होती है, किसकी एफिशिएंसी कम होती है, तो बता दीजिए हमको एफिशिएंसी का मान कितना होगा इसका, अगर आपको पता हो बताइए भाई। दिव्य जी, दीपांशु जी बताइए कि भैया एक क्वेश्चन और पूछता है, बहुत पॉपुलर क्वेश्चन है कि Squirrel Cage Motor का इफिशियंसी कितनी होती है, दक्षता का मान कितना होता है, बता दो भैया, ज़्यादा होता है या कम होता है? इफिशियंसी, मेंटेनेंस का खर्चा कम होता है। हाँ हाँ R N C G T G बिल्कुल सही बात है भैया। सबसे आसान इसका मेन, सबसे अगर मैं बात करूँ देख रेख की आवश्यकता ना पड़ेगी तो इसी की पड़ेगी, बेचारा पड़ा रहता है। अगर आपसे क्वेश्चन पूछे कि किसकी देख रेख की आवश्यकता नहीं पड़ती, भैया यही होता है हमारा, कौन, यही बेचारा हमारा स्क्वायरल के गिलहरी पिंजरा वाला, ठीक है। अब गिलहरी क्यों बनाया गया, क्योंकि आपने गिलहरी देखा होगा, गिलहरी के ऊपर क्या होती है, ऐसे रेखा होती है, तो गिलहरी पिंजरा पे बोल देते हैं उसको, सीधा मतलब स्क्वायरल केज की बात करें तो, ठीक है। चलो, मोर देन स्लिप रिंग, दीपांशु जी बता रहे हैं कि इफिशियंसी क्षमता क्या होती है, ज़्यादा होती है, कंफर्म है भैया, आप बता दो, तब तक हम आगे लिखवा रहे हैं, तब तक सोच के बताओ। हमने कहता है इस रोटर को लोड के साथ स्टार्ट नहीं करते।
और एक बेहतरीन पॉइंट आपसे क्वेश्चन और पूछता है बहुत ज़्यादा, क्या कि स्क्वायरल केज मोटर को कथन निष्कर्ष में क्या हम रोटर रेजिस्टेंस के द्वारा हम इसको स्टार्ट कर सकते हैं, यानी कि उसमें रोटर में प्रतिरोध लगाकर हम स्टार्ट, तो नहीं भैया स्लिप में होता है, इसमें ना होता, गलती ना करना मेरे बच्चे, ठीक है। तो अगला पॉइंट लिखिएगा श्रीमान जी, आ, इस रोटर में, इस रोटर में, इस रोटर में अलग से, इस रोटर में अलग से, इस रोटर में अलग से रेजिस्टेंस नहीं जोड़ सकते, बिल्कुल सही बात है। कहाँ से जोड़ोगे, इसमें रेजिस्टेंस नहीं जोड़ेंगे, नहीं जोड़ सकते हैं, नहीं जोड़ सकते हैं, ठीक है गुरुजी नहीं जोड़ेंगे, आपने कह दिया तो हमने मान लिया, ना जोड़ेंगे भैया, ठीक है, ठीक। और स्लिप रिंग से ज़्यादा होता है, कंफर्म हो बताओ भैया, कंफर्म हो तो हम बता दें। और कुछ बन रहा है यहाँ से क्वेश्चन निकाल के बाहर दूँ, आप क्या बनेगा इसके अलावा। हाँ, अब ये कितने प्रकार का, तो ज़रा इसको भी जान लो आप। लो स्टार्टिंग टार्क हो गया, लो नॉइज हो गया, लो लॉसेस हो गया, स्मूथ स्पीड हो गई, रोटर की लॉकिंग क्षमता कम होती है, ऑलमोस्ट कांस्टेंट स्पीड पे चलता है, इस रोटर के लोड के साथ स्टार्ट नहीं करते, बिल्कुल नहीं, इस रोटर को अलग से रेजिस्टेंस को जोड़ नहीं सकते, बिल्कुल सही है। और कुछ है क्या, स्टार्टिंग टार्क कम होता है, बिल्कुल सही है, ये भी सही है। हम्म, चलो ठीक है, ठीक है, ठीक। और क्या बना दे भैया आपका इसमें से, यहाँ से कुछ क्वेश्चन निकाल कर दे दिया जा। पावर फैक्टर जीरो पॉइंट सेवन से जीरो पॉइंट एट तक स्मूथली पावर फैक्टर मान के चलो जीरो पॉइंट, अगर मैं बात करूँ सबसे बेहतरीन जो होता है वो स्क्वायरल केज जीरो पॉइंट मान सर आगे गुरुदेव बारह घंटा ड्यूटी के बाद। अरे भैया उम्मीद जी, बड़े आप पुराने खिलाड़ी हो उम्मीद जी, है ना, कोई बात नहीं है, मेहनत आप काफ़ी दिन से कर रहे हैं और भगवान आपका सुनेंगे भी ज़रूर एक दिन, ठीक है। समय भी आ चुका है सुनने का, ठीक है। पावर फैक्टर जीरो से, हाँ लिख सक लो कोई, अगर अगर लिखना तो लिख लो भाई, एक पॉइंट और लिखना तो लिख लो, कोई दिक्कत नहीं। पावर फैक्टर वैसे जीरो पॉइंट सेवन से जीरो पॉइंट एट के बीच में होता है, आप लिख सकते हो क्योंकि कम से कम पावर फैक्टर होगा। तो अगर आपको लिखना तो लिख लो, एक पॉइंट और बढ़ा लो भैया, है ना। पावर फैक्टर का भी लिख लो। पावर फैक्टर का मान कितना होगा भैया, पावर फैक्टर का मान मैं बात करूँ श्रीमान जी तो जीरो पॉइंट सेवन से जीरो पॉइंट एट तक, ठीक है, जीरो पॉइंट सेवन से जीरो पॉइंट एट तक। मुझे जानना था श्रीमान जी आपसे, अब भाई जब जीरो पॉइंट, अच्छा दिव्य, दिव्य पूछ रहा है रुचि से कि भाई लैगिंग होगा या लीडिंग, दिव्य को पता है, है ना। <laughs> दिव्य को पता है कि लीडिंग, जब एक से कम है तो लैगिंग है ना होगा, हाँ एक से कम है तो लैगिंग ही होगा ना, हाँ लीडिंग तो होगा नहीं, आप लीडिंग तो करोगे नहीं, एक से कम है तो लैगिंग कर लो, तो करना बढ़ा लो भैया। लिख लेते हैं जीरो पॉइंट सेवन से जीरो पॉइंट एट तक, और ये क्या होगा भैया आपका लैगिंग होगा। लैगिंग मतलब पश्चगामी, लैगिंग मतलब पश्चगामी। और ये इसका थोड़ा सा, इससे थोड़ा सा ज़्यादा आपका स्लिप रिंग का होता है, लगभग वो जीरो पॉइंट नाइन के पास चला जाता है, क्योंकि उसका स्टार्टिंग टार्क का मान अधिक होता है, यहाँ पर कम है, ठीक इसका उसका विपरीत, ठीक है, उसका विपरीत हो जाता है वो, ठीक है भैया। हाँ, ऐसा सब स्टेशन ऑपरेटर, हाँ हाँ समझ रहा हूँ भैया उम्मीद जी, आप मेहनत करते हो भैया। और हाँ आपने बताया नहीं आ, कि भैया इसकी इफिशियंसी क्या होगी, इफिशियंसी कौन बताएगा भाई, बहुत बढ़िया पॉपुलर क्वेश्चन है, मुझे याद आ रहा है, बता दो भैया इफिशियंसी कौन बताएगा, इसकी दक्षता कौन बताएगा। तब तक कुछ और बताएं हम, सोच को बताओ, आपके पास टाइम है, कुछ और खजाना देता हूँ आपको। किसी को पता है क्या कि Squirrel Cage Motor की गति को हम कैसे कंट्रोल करते हैं, किसी को पता है? उम्मीद कर रहे हैं अस्सी। नहीं, मैं पूछा था इफिशियंसी क्या होती है, दक्षता, इसका दक्षता का मान हमेशा इफिशियंसी स्लिप रिंग की अपेक्षा ज़्यादा होती है, I think अधिक ही होती है। मैं क्या सोच रहा था, बिल्कुल सोच कर बताने वाला था आपको भाई। हाँ, गति परिवर्तन करते कैसे करते, किसी को पता है? अगर आपसे क्वेश्चन पूछ जाए कि Squirrel Cage Motor का गति परिवर्तन कैसे करोगे। हाँ एक चीज़ और है कि आ, यूज पहले लिख लो तब उसके बाद बताता हूँ यूज कहाँ करोगे, है ना, यूज कहाँ करेंगे भैया, तो यूज कहाँ करोगे, इसका प्रयोग, प्रयोग कहाँ करते हैं, उपयोग, प्रयोग लिखो चाहे उपयोग लिखो यार, उपयोग लिखो। चलो भैया सीधे सीधे लिखवाता हूँ, कहाँ यूज करेंगे, लेथ मशीन में, जो लेथ मशीन चलेगी, जो कांस्टेंट स्पीड पे चलेगी लेथ मशीन। इसके अलावा पंप सेट, पानी वाला पंप सेट के अलावा मैं बात करूँ आपसे, पंप सेट के अलावा आपका हो जाएगा आटा चक्की आदि में। और कोई हो बताना जरा, आटा चक्की, आटा चक्की वाला जो मोटर होता है उसमें, ठीक है। तो लेथ मशीन, पंप सेट, आटा चक्की आदि में, आदि में, ठीक है। अच्छा, एक चीज़ बताना कि Squirrel Cage Motor जो होता है इसको हम स्टार्ट कैसे करेंगे, स्टार्टिंग कैसे कर सकते हैं, किससे किससे। तो आप हेडिंग डालिएगा एक छोटी सी यहीं पर, स्टार्टिंग, स्टार्टिंग कैसे करेंगे भाई स्टार्टिंग, यानी कि किस स्टार्टर से हम इसको स्टार्ट करेंगे। पता है आपको स्क्विरल केज को? प्रिंटिंग मशीन, हाँ लगा सकते हो, प्रिंटिंग मशीन में भी लग सकता है। और जयशंकर और बता रहे हैं 120 एफ, अरे भैया वो ना पूछ रहा हूँ मैं, वो ना पूछ रहा हूँ जो आप समझ रहे हो। तो भैया स्टार्टिंग किससे करोगे? तो भैया आपको पता होगा सबसे पॉपुलर हमारा है DOL, डायरेक्ट ऑनलाइन स्टार्टर से। इसके अलावा किससे कर सकते हैं? इसके अलावा star delta, star delta starter से, डल से, या फिर स्टार डेल्टा स्टार्टर से, या फिर आप ऑटो ट्रांसफार्मर से भी इसको स्टार्ट कर सकते हैं। अगर आपसे पूछा जाए कि Squirrel Cage Induction Motor जो होता है उसको हम किससे स्टार्ट करते हैं, किस स्टार्टर से, तो डल स्टार्टर से, स्टार डेल्टा से और ऑटो ट्रांसफार्मर स्टार्टर से, स्टार्टर से। ठीक है भैया, हो गया स्टार डेल्टा। हाँ हाँ लिख लो लिख लो लिख लो लिख लो लिख लो। पोल थायरिस्टर फ्रिक्वेंसी से गति परिवर्तन करते हैं, पोल थायरिस्टर से। ठीक भैया कर लो, वो भी होता है, कर लो भाई थायरिस्टर से। हम्म, सेमीकंडक्टर वाला। हाँ आपने अभी तक किसी ने बताया नहीं भैया, एक बार मैं देख लेता हूँ। इसकी कॉल आ रही भाई। अच्छा भाई बताओ, अच्छा लग रहा है कि नहीं लग रहा है? हम्म बताओ भाई, अच्छा लग रहा है कि नहीं? मज़ा आ रहा है कि नहीं मज़ा आ रहा है?
अच्छा मजा आ रहा है, चलो भैया अब लिखना स्टार्टिंग तो हो गया, डल स्टार्टर से कर लिया, स्टार डेल्टा से कर लिया, ऑटो ट्रांसफार्मर से कर लिया, स्टार्टर से कर लिया। एक पॉइंट और लिखिएगा, गति परिवर्तन भी पूछता है आपका कि भाई स्क्वायरल केज इंडक्शन मोटर को हम गति कैसे परिवर्तन करते हैं, ठीक है। तो आइए श्रीमान जी, फिर आपको बताएंगे कि कितने प्रकार का होता है। और दक्षता वाला भी भाई आप सोच कर बताओ कि इफिशियंसी किसकी ज़्यादा होती है। मुझे लग रहा है कि दक्षता इसकी ज़्यादा होती है या कम होती है, ये थोड़ा सा सस्पेंस बना हुआ है कि दक्षता इसकी कम होती है किसकी, स्क्वायरल केज की कि भैया स्लिप रिंग की। जरा आप सोच कर बताओ, आप अच्छे से सोच कर बताओ, क्योंकि ये चीज़ बड़ा कंफ्यूज हो रहा है, कम और इसकी क्या होती है ज़्यादा होती है, तो इसकी इसकी इफिशियंसी क्या होती है भैया, ज़्यादा होती है या कम? सोच के बताओ कि किसकी तुलना में स्लिप रिंग है, क्योंकि बड़ा क्वेश्चन बहुत पॉपुलर है, है ना। अभी ये 2022 के पेपर में भी टी जी टू वाले में भी आया था, यूपी आरबीएनएल वाले में भी आया था ये क्वेश्चन, ठीक है। और इसके पहले भी आया था, इसके पहले भी आया था, दो तीन चार बार आ चुका है। थायरिस्टर, थायरिस्टर देखो भैया थ्री पे जो होता है, हालांकि वो हम लास्ट बताएंगे, अभी तो हम स्क्वायरल की बात कर रहे हैं, थायरिस्टर से भी कर सकते हैं, लेकिन थोड़ी सी महंगी विधि आती है, आप कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। इसमें सी आर लगा था, सिलिकॉन कंट्रोल रेक्टिफायर की तरह से हम उसको यूज़ करते हैं, वो महंगी विधि आती है, लेकिन कर सकते हो भाई। हाँ तो भैया लिखिएगा आप श्रीमान जी, गति परिवर्तन कैसे करेंगे आप भैया, इसको गति परिवर्तन कैसे करोगे आप, ठीक है। तो अगले हेडिंग डालिएगा गति परिवर्तन। गति परिवर्तन कैसे करोगे भाई, किसको, स्क्वायरल केज को। तो दो चीज़ बताऊंगा आपको, ठीक है। पहला लिखिएगा, स्टेप्स में करते हैं छोटे छोटे करके, यानी गति परिवर्तन करेंगे स्टेप्स में छोटे छोटे करके, छोटे छोटे भाग में, यानी छोटे छोटे करके, ठीक है। एक पॉइंट और लिखिएगा कि एक होता है स्टेप में छोटे छोटे करके और एक होता है डायरेक्ट बड़े स्टेप में, डायरेक्ट डायरेक्ट बड़े स्टेप में, डायरेक्ट बड़े स्टेप में, ठीक है। तो स्टेप में ही करते हैं, यानी कि हम गति परिवर्तन स्टेप में करते हैं, एक छोटे छोटे में करते हैं, डायरेक्ट में करते हैं। तो बड़े वाले में जो हमारा होता है वो होता है पोल की संख्या में परिवर्तन करके, यही होता है हमारा पोल की संख्या क्या करके, पोल की संख्या में क्या करके बेटा, संख्या में परिवर्तन करके, यानी कम ज़्यादा करके हम इसका परिवर्तित कर लेते हैं, परिवर्तन करके। आगे हम फिर बताएंगे कि थ्री फेज इंडक्शन मोटर का जब दोनों की बात आएगी तो एक से एक सौ बीस एफ अपान पी वो सब आएगा, वो लास्ट, मतलब अभी तो हम स्क्वायरल केज के बारे में पढ़ रहे हैं ना।
आ, इसकी एफिशिएंसी कम होती है। देखो भैया उमेश आजमगढ़, अरे भैया आजमगढ़ से आप हैं, क्या बात है भैया, हमारे ज़िले से आप हैं, आपने बताया नहीं उमेश जी, कहाँ रहते हो भैया, पूरी आजमगढ़ लगा दो यार, आपके आजमगढ़ से सर जी यहाँ पर खड़े हैं आपके लिए। और रोहित सोनी कह रहे दक्षता ज़्यादा होता है सर जी, कन्फर्म हो भैया, कन्फर्म हो, कन्फर्म हो कि दक्षता ज़्यादा होती है। बाईस पॉइंट को हम लिखवाना चाहते हैं आपको कि Squirrel Cage Motor की जो दक्षता होती है, हालांकि बाद में एक हम आपको चार्ट बनवा देंगे कि स्लिप रिंग और जब पढ़ाने के बाद कि क्या क्या अंतर होता है, वहीं पर हम लगा देंगे, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, आप वहीं रट्टा मार लेना, सब समस्या खत्म। ठीक है, ठीक है, हम एक चार्ट बनाएंगे किसका, स्क्वायरल केज का और स्लिप रिंग का, वहीं इंपॉर्टेंट लगा देंगे, वहीं पर पॉइंट लिखवा देंगे। ठीक है, तो अभी हम कंफ्यूजन इसलिए इसको पॉइंट को उस पॉइंट को हम लिखवा ही नहीं रहे हैं आपको मेरे बच्चे। ठीक है भैया, अब देखो भैया उमेश जी कह रहे हैं इसकी एफिशिएंसी कम होती है, कोई कह रहा ज़्यादा होती है, तो भैया हम इसलिए ना लिखवाएं, हम एक बार उसको और देख लेंगे बढ़िया तरीके से, फिर उसका चार्ट बनवा के दे देंगे आपको। ठीक है, घबराओ ना। तो स्टेप में छोटे छोटे, फिर डायरेक्ट में क्या होता है बड़े स्टेप में, तो पोल की संख्या में हम परिवर्तन करके हम इसके मस यानी कि जो हम गति को परिवर्तन कर सकते हैं। आपने देखा होगा छोटा सा हमारा जो ये नोट्स था जिसमें से आपको हमने लगभग स्लिप रिंग से बहुत कुछ आपको बता दिया। इसके बाद बता देता हूँ कि भैया ये कितने प्रकार का होता है, आइए जरा हम इसको भी लिख लेते हैं। ठीक है, ठीक है, तो लिखेगा squirrel cage, squirrel cage motor के प्रकार कौन कौन से होते हैं भैया, लिखिएगा जरा कौन कौन से प्रकार हैं। तो सबसे पहले होता है सिंगल केज रोटर, जो अभी हमने आपने पढ़ा, सिंगल केज रोटर। इसमें से एक पॉपुलर क्वेश्चन, टार्क इसका कम होता है, जो अभी हमने पढ़ा भी। टार्क क्या होता है भैया, कम होता है। टार्क क्या होता है, कम होता है। चलो गुरुजी आपने बता दिया। दूसरा बता दो गुरुजी और क्या बनेगा। दूसरा हमारा जो होता है ये होता है मेरे बच्चे deep bar rotor, deep bar rotor. चलो गुरुजी आपने इसको भी बता दिया, डीप बार रोटर हो गया। ठीक है।
तो इसका मतलब यह एकल छड़ होता है और बहुत गहराई तक इसको स्थापित करते हैं। एकल छड़ होता है, क्या होता है भैया, एकल छड़ होता है और हम क्या करते हैं, गहराई तक स्थापित करते हैं। एकल छड़ होता है, गहराई तक स्थापित होता है, काम में नहीं लेते, गहराई तक, गहराई तक स्थापित करते हैं, गहराई तक, गहराई तक स्थापित होता है, स्थापित होता है, अब काम में नहीं लेते, होता है, अब काम में नहीं लेते, अब काम में नहीं लेते, नहीं लेते, ठीक है। अच्छा और पॉइंट लिखिएगा। अच्छा ये बताइए, कोई बता सकता है कि Squirrel Cage Motor कितने हार्स पावर तक यूज करते हैं, मैक्सिमम इसकी क्षमता कोई बता सकता है? एक क्वेश्चन और दिमाग में मेरे आ गया कटक से। तीसरा पॉइंट लिखिएगा मेरे बच्चे, आ, एक दो तीन, डबल केज रोटर है ना, इसका सबसे ज़्यादा यूजीसी का होता है, सबसे बढ़िया यही होता अभी है, double, double cage rotor, double cage rotor भैया इसके बारे में लिखिएगा। तो सबसे ज़्यादा यूजीसी का होता है, सबसे ज़्यादा यूजीसी का होता है, सबसे ज़्यादा यूज यही होता है, सबसे ज़्यादा यूज यही होता है, सबसे ज़्यादा यही होता है, सबसे ज़्यादा यूज यही होता है, ठीक बच्चा, सबसे ज़्यादा यूज इसी तरह है, ठीक है। अब इसमें भी दो परत होता है, डबल केज रोटर है तो इसमें दो परत होता है, ठीक है। तो इसमें भी दो परत होती है, एक होता है स्टार्टिंग, इसमें भी दो परत होती है, लिखिएगा होता है, हम्म, सबसे ज़्यादा यूज इसी का करते हैं डबल केज रोटर का, और दो परतें होती है, लिखिएगा दो परतें होती हैं, दो परतें होती हैं, दो परतें होती हैं, दो परतें होती हैं। चलो गुरुजी कौन कौन बता दो जल्दी जल्दी फटाफट, हमको जल्दी बता दीजिए। तो एक का उच्च रेजिस्टेंस, एक का उच्च रेजिस्टेंस, उच्च रेजिस्टेंस जो बाहर होता है, ठीक है, एक का क्या होता है उच्च रेजिस्टेंस जो स्टार्टिंग का काम करता है, जो क्या करता है बेटा, स्टार्टिंग का काम करता है। चलो गुरुजी आपने बता दिया, बहुत बहुत धन्यवाद आपका, काम करता है, ठीक है। और क्या है, एक होता है हमारा बच्चा, दूसरी आं-, आंतरिक होती है, यानी दूसरी जो होती है जिस पे हमारा बाद में चलने लगता है उस पर आंतरिक होती है, आंतरिक होती है। तो क्वेश्चन पूछता है ना कि किसका रेजिस्टेंस ज़्यादा होता है, यानी बाहर वाले का, ठीक है। तो सबसे ज़्यादा यूज यही होती है, दो परतें होती है, एक का उच्च रेजिस्टेंस जो स्टार्टिंग का काम करता है और दूसरा आंतरिक होता है, उसी पे चलता है।
सुजीत कुमार जी पाँच से पंद्रह हार्स पावर तक, इंटर केज आउटर केज, हाँ हाँ बोल सकते हो बिल्कुल, रुचि उपाध्याय बोल सकते हो। अब देखो ये, अब ये जो आंतरिक को क्या बोलोगे भैया, इनर ही बोलोगे। और ये जो हमारा कहाँ गया, बाहरी कहाँ था, दो परतें होती है, एक उच्च रेजिस्टेंस जो स्टार्टिंग का काम कर रहा है बाहर ही हो जाएगा आपका, बिल्कुल बोल सकते हैं तीन हार्स पावर तक। इंपॉर्टेंट फैक्ट ये बता रहे हैं, तीन हार्स पावर पावर तक, सौ एच पी तक, हंड्रेड एच पी तक, सौ एच पी, ठीक है, सौ एच पी तक हम यूज कर सकते हैं इसको। या ये पेपर में आया था, टाटा स्टील या किसी की वैकेंसी थी, बहुत पुराना क्वेश्चन था, एक बार ये पेपर में आया था कि Squirrel Cage Induction Motor को हम कितने हार्स पावर तक यूज करते हैं, तो वहाँ पर सौ एच पी था, सौ एच पी उन्होंने माना। तब से मुझे वो क्वेश्चन याद है, बहुत पुराना है, दो हज़ार सोलह सत्रह का क्वेश्चन है ये, तो सौ एच पी तक, ठीक है। तो सबसे ज़्यादा यूज यही होता है, दो परतें होती है, एक कुछ रेजिस्टेंस जो स्टार्टिंग का काम कर रहा है जिसे बोलते हैं क्या, आप इसी को बोल सकते हो भैया, अगर आपको चाहे तो आप लिख दो बाहरी, यानी कि ये क्या है, आउटर साइड वाला है, है ना, ये जो हमारा है स्टार्टिंग वाला बाहर ही है, उच्च वाला है, ठीक है। <coughs> कितने मिनट टाइम है अभी, पाँच मिनट और। भैया उन्होंने बताया ही नहीं आजमगढ़ से हम, उन्होंने बताया ही नहीं कि मैं आजमगढ़ से। उमेश आजमगढ़ जी, आप आजमगढ़ से कहाँ से हो भाई बताओ, आप आजमगढ़ से कहाँ हो? ठीक है, आपके लिए एक स्पेशल है, आप इस पर संपर्क करो भाई, आप कहाँ से हो, ठीक है। ये नंबर है व्हाट्सअप, कोई भी दिक्कत समस्या हो तो इस पर आप संपर्क कर सकते हैं। तो भैया इस पर संपर्क करना ज़रा, इस नंबर पे आप संपर्क करना उमेश जी, ज़रूर से भूलना ना। आ, सर वीडियो यूट्यूब पर रहेगा? हाँ अभी तो रहेगा फिलहाल, अभी तो रहेगा मेरे बच्चे, लेकिन 25 सितंबर के बाद, 25 सितंबर के बाद यानी कि ये क्लासेस कन्वर्ट हो जाएंगी कहाँ पर, ऐप पे, यानी कि ये जो क्लासेस, जो थ्योरी क्लासेस है वो चली जाएगी ऐप पे, और इतने टाइम आपको कंप्यूटर की क्लास देखने को मिलेगा, क्योंकि भैया आपका एग्ज़ाम होने वाला है U P P C L T G two का, U P P C L T G two का एग्ज़ाम होने वाला है लगभग आपका सेवन शिफ्ट में, यानी कि सात शिफ्टों में पेपर आपका तैयार है, यानी सेवन शिफ्ट में आपका एग्ज़ाम होगा। और एग्ज़ाम की अभी जो संभावना, हमने एक वीडियो बनाया भी था, अगर आपको याद होगा, अगर आपने देखा होगा, विजिट किया होगा, तो हमने कहा था कि भैया दिसंबर से पहले की संभावना, यानी अक्टूबर में भी संभावना बन रही है, ठीक है। और इस बार आएगा तो डायरेक्ट एडमिट कार्ड आ जाएगा, ठीक है।
चलो भैया उमेश जी ये संपर्क कर लेना भाई। माहौल अच्छा हाँ समझ गए समझ गए, आपने एक बार चर्चा किया था यार, आपके पास नंबर होना, एक बार हाई लिख देना भाई, बस मैं समझ गया समझ गया समझ गया, हाँ मैं समझ गया, आपने बता दिया था एक बार, मुझे आपसे बात हुई थी, आपने सही कहा, मैं भूल गया था, एक बार आप हाई कर देना मेरे बच्चे। और क्या कहानी बताऊं भाई, और कुछ बताऊं, सोचूं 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 सोचूं, स्क्वायरल केज डबल केज से दो और क्या बनेगा, और क्वेश्चन आउटर इनर से एक दो तीन चीज़ें बनती है, किसका हाई रेजिस्टेंस किसका कम, है ना। अगर आपको बाकी अगर फिगर की मैं बात करूं तो फिगर तो आपसे पूछता नहीं, लेकिन बना लेते हैं हम लोग, है ना। ये ऐसे होता है, ठीक है, और ये ऐसे और ये ऐसे, ठीक है। फिगर तो पूछता नहीं, लेकिन फिर भी हम लोग बना ही लेते हैं, ठीक है। एक मिनट बीच में इसको थोड़ा सा चौड़ा करना पड़ेगा और, ठीक है। हंसना मत भाई, मेरा फिगर उतना अच्छा नहीं है। क्यों मिथिलेश जी, मिथिलेश जी को पता है भाई, हम तो ऑफलाइन में भी अच्छे फिगर नहीं बना पा रहे थे, ठीक है। ये फिगर हो गया आपका, ठीक है, और ये हमारा हो जाएगा इनर केज, ये हमारा होता है इनर केज। क्या होता है भैया आपका इनर केज होता है। क्या होता है मेरे बच्चे, ये होता है आपका इनर, इनर केज, ठीक है। और ये होता है सेंटर केज, बीच वाला, इसको बोलते हैं सेंटर केज, ठीक। और ये होता है स्प्लिट, स्प्लिट मतलब दो भागों में बांटने वाला, ठीक है। और ये होता है इनर केज, इसको क्या बोलते हैं, इनर केज, इनर केज। और क्या बता दूं भैया, इसको बोलते हैं बेटा आपका सेंटर केज, इसको बोलते हैं सेंटर केज। ये किसकी बात हो रही है जानते हैं, ये आ, उसकी बात हो रही है जो हमने बताया लास्ट में, कहा गया, डबल केज की बात हो रही है, डबल केज रोटर की। यस मित्र जी, जी सर, अच्छा है, फूलपुर के बगल में। हाँ ठेकेदार साहब एकदम सही पकड़े हैं आप। और आउटर केज के बारे में कुछ लिखवा देता हूँ आपको, इनर केज के बारे में लिखवा देता हूँ, ठीक है। तो एक होता है भैया आपका आउटर केज रोटर, इसमें से एक पॉइंट बनेगा क्या कि आपसे क्वेश्चन कभी कभार पूछ लेता है कि इसका रेजिस्टेंस ज़्यादा होगा ना, तो हाई रेजिस्टेंस कम प्रतिघात, यानी कि रेजिस्टेंस का मान ज़्यादा, यानी मैं कह सकता हूँ हाई रेजिस्टेंस और आपका हो जाएगा कम प्रतिघात, कम प्रतिघात। तो किसका, अभी हमने कुछ देर पहले लिखवाया भाई, स्टार्टिंग में होता है प्रतिघात, तो आउटर केज का रेजिस्टेंस का मान ज़्यादा होता है और कम प्रतिघात होगा, यानी कि प्रतिघात मतलब इम्पीडेंस यानी एक्स, ठीक है। तो आउटर केज का रेजिस्टेंस का मान ज़्यादा होगा और कम प्रतिघात होगा, ठीक है, जिसे बोलते हैं क्या एक तरह से, ये इसको आर बोला तो हमने क्या बोलेंगे इसको यक्स, क्या बोलेंगे यक्स, यानी कटकुट, ठीक है, यक्स। और क्या लिखवा दूँ आपको, और भी कई चीज़ें हैं भाई, रेजिस्टेंस ज़्यादा, हम्म, एक पॉइंट और पूछता है, एरिया, एरिया भी इसका कम होता है, एरिया भी इसका कम होता है, ठीक है। एक हाँ एक और याद आ गया, आ, पूछता है कि कौन सी ज़्यादा गहराई पर स्थापित होती है, इनर या आउटर, तो ये वाली गहराई पर ज़्यादा होती है, यानी इनर वाली, है ना, तो वो वाली डालेगा इनर वाली, outer cage inner cage, inner cage, ठीक है। इनर केज में लिखिएगा क्या क्या पूछेगा। अब देखो भैया इसका रेजिस्टेंस ज़्यादा तो उसका रेजिस्टेंस क्या होगा, कम होगा, क्योंकि चलती तो उसी पे है, है ना। तो मैं बोल सकता हूँ कि भैया यहाँ पर क्या होगा, उसका उल्टा कर लेना, एरिया मतलब इसका ज़्यादा हो जाएगा, ओके, रेजिस्टेंस का मतलब कम हो जाएगा, और एक्स का मान क्या हो जाएगा भैया, ज़्यादा हो जाएगा, ठीक है। जो इसका विपरीत कर लो भैया, उल्टा कर लो इनर केज का, है ना, तो अधिक गहराई तक स्थापित होती है, ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है, अधिक गहराई तक, गहराई तक स्थापित होती है, गहराई तक क्या होती है भैया, स्थापित होती है, स्थापित होती है, अधिक गहराई तक स्थापित होती है, ठीक है। आप बताना श्रीमान जी, उमेश जी मैं कप्तानगंज बाजार के बगल से हूँ। अच्छा अच्छा सर, एक बार आप एचपी देख लेना, मैंने मैक्सिमम 300 लिखा है। हाँ मैं देख लूँगा, सौ एच पी है, सौ एच पी है यार, हंड्रेड एच पी, ठीक है। Squirrel Cage Induction Motor का यूज हम करते हैं हंड्रेड सौ एच पी तक करते हैं, ये कन्फर्म है, क्योंकि वो चीज़ मेरे दिमाग में छप गई। हाँ भैया बताओ आपको मज़ा आया कि नहीं भैया? Squirrel Cage Motor को देखो कैसे हम लोग एक ही चैप्टर में सब खत्म कर दिए, जो जो भी आपको डाटा मेन है। हालांकि अभी बहुत कुछ चीज़ें छुट्टी भी हुई हैं, अब होंगी ऐसा नहीं है, ठीक है, बहुत चीज़ें ऐसी छुट्टी होंगी, ठीक है। तो ये रहा भैया Squirrel Cage Induction Motor, आपने देखा भी होगा, जिसकी देख रेख की आवश्यकता नहीं पड़ती। अभी बहुत चीज़ें हैं, अभी हमने एक चार्ट बनाएंगे, वहाँ पे भी कुछ चीज़ों को कवर कर लेंगे, क्या क्या चीज़ें आएगा। इसके बाद हमें बताया श्रीमान जी कि भैया ये आ, कल का सवाल जो मिस्टेकिंग हुआ था, है ना, कई बच्चे पूछ रहे थे, ग्रुप में भी डाल रहे थे इस चीज़ को कि हाई स्लिप स्टार्टिंग, तो हमने कल परसों वाले सवाल जब सवाल बता रहे थे लास्ट में, तो ये उसका उल्टा हो गया था, हमने इसको संशोधन कर दिया कि भैया हाई स्लिप रीजन मतलब होगा स्टार्टिंग अवस्था में जब समय हमारा रोटर गति स्थिर हो तो स्लिप जो होता है टार्क के समानुपाती होता है, जब लो स्लिप रीजन होता है तो उसमें स्लिप जो होता है टार्क के समानुपाती होता है, ठीक है। फिर हमने क्या बताया और आगे हमने कहा भाई three phase induction motor भी दो प्रकार की होती है, एक Squirrel Cage Motor और दूसरा रोटर। तो रोटर के आधार पर बांटते हैं इसको, और इसका हमने सिंबल बनाया आपको। फिर आपको दिखाया भी कि देखो भैया ये जनरली जो हम आमतौर पर देखते हैं।
ठीक है, ठीक है भैया, ये हम देखते हैं आ, ऐसा होता है हमारा सब कुछ। बाकी फिगर भी बना हुआ है, थोड़े फिगर इसलिए नहीं बनाया, देखो तिरछा कटा हुआ है। बाकी अगर आपको और देखना तो आप यहाँ भी देख सकते हैं, इसमें कोई शक नहीं है। ठीक है भैया, बाकी तो आपको इसमें कुछ बताना नहीं कि शॉर्ट सर्किट है, एंडिंग वेल्डेड ज्वाइंट है। भैया आप जैसे आप वैसे हम भी हैं, हम भी प्रैक्टिकल नहीं किए, आप भी नहीं किए, है ना। हाँ, फिर हमने बताया भैया कि क्या क्या चीज़ इसमें बनता है, तो हमने कहा था भैया ये वाला देखो पूरा स्क्रीन शॉट लेना तो स्क्रीन शॉट ले लो कि क्या क्या चीज़ें आएगी। फुल लोड धारा का पाँच से छः गुना, इसका मतलब स्टार्टिंग धारा हमारा अधिक होता है, लो स्टार्टिंग टार्क होती है। ठीक है, हाँ एक चीज़ हमने नहीं बताया आपसे, क्या नहीं बताया गुरुजी, दक्षता के नहीं बताया, हमने कहा भैया इसको एक बार देख लेते तब बताएंगे। ठीक है, तिरछा मतलब होने का कगिंग को कम करने के लिए करते हैं, तिरछा क्यों करते हैं तो कगिंग को लिए। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एक भी ऐसा नहीं है जो आपके पेपर ना फंसे। ठीक है, तो स्लॉट किसके होते हैं, दोनों रिंग से होता है, शॉर्ट सर्किट करते हैं, इस पर हमारा वाइंडिंग नहीं होती है, लो स्टार्टिंग टार्क है, लो नॉइज है, लो लॉसेज है, स्मूथ है, रोटर की लॉकिंग क्षमता कम होती है, ऑलमोस्ट कांस्टेंट स्पीड पे चलने के लिए, है ना। फिर और क्या क्या कहानी मैंने बताया श्रीमान जी, हमने बताया कि भैया इस रोटर में लोड के साथ स्टार्ट नहीं करते हैं, भाई जब लोड ही नहीं है, क्योंकि इसका स्टार्टिंग टार्क कम है तो कहाँ से करोगे भैया। पावर फैक्टर जीरो पॉइंट सेवन से जीरो पॉइंट एट तक लैगिंग पश्चगामी होता है। इस रोटर में अलग से रेजिस्टेंस को नहीं जोड़ सकते हैं, है ना, उसमें हम जोड़ते हैं किसमें, स्लिप रिंग में, जो हम लोग कल पढ़ेंगे। बाकी हमने बताया भैया आपका कि इसका कहाँ पर यूज करोगे, तो लेथ मशीन, पंप सेट में, आटा चक्की मशीन में, प्रिंटर मशीन में आप कर सकते हो इत्यादि में। फिर हमने बताया स्टार्टिंग कैसे करते हैं, यानी कि स्टार्टिंग यानी स्टार्टर, हालांकि एक स्टार्टर का चैप्टर आएगा, चैप्टर बता रहा हूँ, टॉपिक आएगा स्टार्टर के नाम से, जिसको हम कवर करेंगे। आ, देखते हैं शनिवार तक, शुक्रवार, क्योंकि सोमवार से तो कंप्यूटर क्लास लगने वाली है। देखेंगे जहाँ तक अगर होगा तहाँ तक करेंगे, नहीं तो फिर इसी को कन्वर्ट करके हम सीधे ऐप पे चले जाएंगे। तो स्टार्टिंग की जब बात करेंगे वहाँ भी बताएंगे आपको डल स्टार्टर क्या है, स्टार डेल्टा क्या है, क्या कहाँ का कहते हैं, बहुत बेहतरीन तरीके से बताएंगे भैया, सारा सब कुछ निचोड़ कर बताएंगे। फिर उसके बाद इसका कितना न्यूमेरिकल का सवाल बनता है, उन चीज़ों को भी बिंदु को फोकस करते हुए लेकर चलेंगे। उसके बाद कहेंगे भैया आप बताओ क्या कोई तकलीफ है सज्जन आपको, तो आप कहोगे नो सर कोई तकलीफ नहीं है, है ना, क्योंकि आप इतना ही देख लो मेरे बच्चे, साठ से सड़सठ होते हाँ देख लेंगे फैक्ट जी, परेशान ना हो जी। सर जी आप बहुत अच्छा पढ़ाते हैं, अच्छा भैया बहुत बहुत धन्यवाद भैया, आपके ज़िले से हैं, हमारा भी ज़िला है, हमारा ज़िला है, तो भैया आप समझ सकते हैं कि हम लोग कहाँ से निकल कर आए हैं, है ना। तो भैया भैया देखो स्टार्टिंग मतलब dull starter, star delta starter, auto transformer से हम इसको स्टार्टर है ये, ठीक है, और ये एसी का स्टार्टर है लाला, और एसी का स्टार्टर हम जब स्टार्टर एक चैप्टर उठाएंगे, मतलब एक टॉपिक उठाएंगे स्टार्टर, और उसमें हर एक स्टार्टर बताएंगे स्टार्टर का क्यों यूज होता है, क्या रीजन है, क्या कारण है, ये तमाम चीज़ें भी पड़ी हुई है। इसके बाद कब, जब हम इसको आज तो इसको कंप्लीट करवा लिए, कल आपका स्लिप रिंग हो जाएगा। कल कौन सा दिन है आपका, आज बुधवार है, कल बृहस्पतिवार, हाँ स्टार्टिंग यदि शुरू करें हो सकता है स्टार्टर आपको का चैप्टर देखने को मिल जा सकता है। फिर हमने बताया गति कैसे परिवर्तन करो, स्टेप में करते हैं, छोटे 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 स्टेप में इसको हम परिवर्तन करते हैं, या फिर बड़े में, जो बड़े में हम करते हैं उसको क्या बोलते हैं बेटा, पोल की संख्या से परिवर्तन करके हम इसका मतलब हम गति परिवर्तन भी कर सकते हैं।
अच्छा और बताओ भैया, फिर हमने कहा भैया Squirrel Cage Motor प्रकार कितने प्रकार के हैं, तो सिंगल केज रोटर हमने साफ साफ बताया, जो मेन सवाल पूछेगा यही पूछेगा ही, टार्क कम होता है किसका, सिंगल केज का, अभी आपने पढ़ा भी उसके बारे में। तो अगर आपको कभी कभी मिल सकता है, ये जो विशेषता है मेरे बच्चे, ये जो विशेषता मैं बताया ना भाई, ये सारी विशेषता सिंगल की है, ये सिंगल की कहानी चल रही थी, क्योंकि देखो भैया स्टार्टर क्या होता है उसमें, हमने क्या बताया यहाँ पर, देखो यहाँ आ जाओ, टार्क कम होता है तो टार्क किसका होता है, सिंगल का, डीप का यूज नहीं करते, गहराई तक यूज होता है, उसको डबल केज है, दो चीजें सबसे ज्यादा यूज कहाँ पर होता है, और एक होता है बाहरी, एक आंतरिक, तो सबसे ज्यादा हम यूज किसका करते हैं, किसका, डबल केज रोटर का यूज करते हैं, ठीक है। बाकी हमने कुछ फिगर भी बना दिया आपको, जो भी मुझसे बनना चाहता था मैंने बना दिया। आउटर केज की कहानी बताई दिया कि आउटर केज में क्या पूछेगा कि किसकी गहराई, कौन गहराई तक होता है, तो इनर केज हमारा गहराई तक स्थापित करते हैं, सबसे अंदर तक, यानी कि हम कहें तो इसकी लेंथ सबसे बड़ी होती है, है ना, लेंथ इसकी क्या होती है, बड़ी होती है, ठीक है। आ, ठीक है, हम देख लेंगे, घबराओ ना। तो बस आज के सेशन को यहीं तक रखते हैं, मिलते हैं कल स्लिप रिंग के मोटर की तरफ, फिर इसके बाद हम इसका एक चार्ट बना देंगे, तुलना करवा देंगे कि कौन कौन सा एग्जाम नाम आपके मतलब पूछेगा, कहानी आपकी स्लिप रिंग की भी समाप्त हो जाएगी, ठीक है। तो इतना तो काफ़ी है यार, कितना पढ़ोगे आप, हैं, ठीक है। चलो तो बस आज के सेशन को यहीं तक रखते हैं बेटा, मिलते हैं मिलते हैं मिलते हैं मिलते हैं कब, कल सुबह की क्लास में, बेहतरीन क्लास कल सुबह की होने वाली है, है ना। तो मिलते हैं आ, पावर सिस्टम की अगली क्लास को लेकर, ठीक है। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का, राम राम, जय हिंद। गुड नाइट भैया, गुड नाइट, गुड नाइट।